2019 का चुनाब होगा दुनिया का सबसे महंगा चुनाब अमेरिकी विशेशग्या का दावा नमस्कार दोस्तों आप सभी का हरदिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों आगामी लोगसवा चुनाब की तारीखों का एलान हो चुका है 543 लोगसवा सीटों के लिए 7 चर्नों में मतदान होंगी जिनके नतीजे 23 मैं को आएंगे नतीजें से पता चल जाएगा कि सत्ता की चावी जनता ने किसके हातों में सौपी है लेकिन उससे पहरे राजनीतिक पार्टिया चुनाब पर चार पर काफी खर्च करेंगी एक अमेरिकी विशेशक्या का दावा है कि भारत के इतियास का सबसे महगा और किसी भी लोकतांत्रिक देश में आयूजित होने वाला सबसे महगा चुनाब होगा कनौर जी एडमोर्ट फोर इंटरनेशनल पीस के साउथ एशिया प्रोग्राम के निर्देशक विलन वैशनम ने कहा है कि अमेरिका में 2016 में हुए राष्ट्यपती के चुनाब पर 54 खरब 55 अरब 5 करोर 52 लाख 50 हजार रुपे आया था तो इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि 2019 के चुनाबों में इससे ज्यादा खर्च होगा उन्होंने आगे कहा जिसके कारण यह भारती चुनाब द्वारा सबसे महगा चुनाब बन जाएगा आने वाले चुनाबों में जुड़ी, अन, शिर्षिस्ता, भाजपा और विपक्ष के वीच एक सक्रिन अंतर को संकेत देती है जिसके वज़े से खर्च बढ़ेगा वैशनब भारती चुनाबों पर होने वाले खर्च को लेकर एक विशेशक्य के दोर पर उबरे हैं उनका कहना है कि आगामी भारती चुनाब पर अब तक के भारती इतियास में सबसे महंगे चुनाब होंगे वैशनब का कहना है कि पिछले चुनाबों की तुलना से इस बार चुनाब का खर्चा भारती राजनेती अर्थविवस्ता एक अधार बन गई है जिसके व्यापक रूप से सुईकार किया जा सकता है कि यह उनका है कि भारत में राजनेतिक योद्दान को लेकर बिल्कुल भी पारदर्शिता नहीं है उस सक्सकाव पहचान करना नामुम्किन है जिसने राजनेता या राजनेतिक पाती को दंडा दिया है साथ ही ये जानना भी मुश्किल है कि राजनेताओं को अपने परचार के लिए फंड कहा से मिल ला है बहुत कम दंद आता है अपने राजनेतिक दान का खुलासा करते हैं उन्हें डर रहता है कि यदि उनकी पार्टी सत्ता में नहीं आई तो उन्हें इसका परतिकार जहिलना पड़ेगा उन्होंने कहा कि वर्तमान सरकार द्वारा लाए गई चुनावी ब्रैंड परनाली का कोई भी खास प्रवाब नहीं पड़ा है हमारी परनाली में पार्दर्शिता का आभाब है दोस्तो अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहती हैं धन्यवाद